हाई गाईज, वेलकम बेक टु मारी चानल, मैं कुस्सुगमाउन मेरी चानल पर फिर से एक आपका स्वागत है तो आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही फ्रेंडिंग टॉपिक शेयर करने आए हूँ जी हाँ, मुसे बहुत से लोग को पूछ रहे थी आज मॉर्निंग में ही मैंने आप लोगों के साथ एक जो है अपनी पेक शेयर के थी जिसमें आपने देखा था मेरी कमर का साइज है यादी मेरी वेस्ट का साइज वो 45 था और आज की डेट में 32 है तो इस गैप यानि कि यह जो इतना ज्यादा मार्जिक था इसको मैंने किस तरह से कम किया है तो मैं आज आप लोग साथ शेयर करूगी देखें, बहुत सारी चीजे हैं, डाइट है, ग्रेंस हैं, बहुत सारी चीजे लेकिन जो चीज अहम को मिका निभाई जिसमें मेरे इस बेट साइज को कम करने के लिए तो वो मैं आज आप से शेयर करूगी यह क्या हो था जब स्टार्ट में टिंग मैंने उस चीज को लेना स्टार्ट किया तो मेरी कमर जो है, बहुत तेजी से पतली होना स्टार्ट जब वो पॉटी पे आई, पता नहीं क्या हुआ, मेरे मेरे में से क्या स्लिप हो गया मैंने उस चीज को लेना बन कर लिया अगें मुझे तीन महिने बाद याद आया कि क्योंकि बीच में बिल्कुल जो पॉटी की पॉटी बनी रही बिल्कुल भी एक इंच भी कम नहीं अगें मुझे जब याद आया कि जब मैं उस चीज को ले रहे थी तब मेरी बेस का साइज बहुत तेजी से पिखलना था तब अगें मैंने लेना स्टार्ट किया हूँ और आज की डेट में 30, 32, 33 ऐसे रहता है मेरा पेस का साइज जो मुझे भी अभी 30 करना है तो जी हाँ आज मैं वो आप लोग साथ शेयर करने हूँ और उसे मैं रेगुलर ले रहे हूँ और अगर आपने इस चीज को लिया तो मान के चलिए 15 दिन में एक से 1.5 इंच आपकी पहाँ तेजी से पिग लेगी यह आपके कमर के फैट को गलाएगा आपके बैक के फैट को गलाएगा जाइट के लाब हैदल सोते हैं उपने गलाएगा नहीं करते हैं वीडियो के तरह पड़ते हैं लेकिन उसे पहले जिन लोगों लेगी चानल को भी तक सब्सक्राइब ने किया है पटा पट से चानल को सब्सक्राइब करिए और एक छोटी सी बैल इकन लगिए उसे प्रेस करना बिलकल भी बत तुलिएगा तो आपको मेरे जो का वीडियो का नोटिफिकेशन बिलकुल दीने मिलेगा तो चले चलते हैं वीडियो की तरह तो फ्रेंड्स यह जो है वो है अलसी का पाउडर जो मैंने आपको एक बहुती ज्यादा मतलब की पास्मोड पे दिखाया है और आपको इसे बहुत ज़दा क्वांटिटी में बन त्रिफला होता है उसका चुदिन चाहिए यह आप बहुत ज़दो कांटिटी में नहीं बना के रखेंगे किसी बीकपनी का ले सकते हैं पतंजली डाबर किसी बीकपनी का आप यह ले सकते हैं इन दोनों चीजों को आप अच्छे से मिला के किसी जार में रख लीजे इत्ती क्वांटिटी में बना के रखिएगा ज्यादा बनाएंगे तो फिर नहीं सही रहेगा यह आपके लिए और इसके बाद आपको क्या करना है हाफ टेबली स्पून ब्रेकफास्ट के बाद लंच के बाद एंटिनर के बाद यानि कि दिन में टेड़ चमच यह आपको कनुजि जैसे माली चाहिए आपने पेट का जो है घटा भी लेकिन लटका हुआ होता है तो अलसी जो क्या है उसे टाइट करेगी तो उससे भी आप काफी तोन दिखोगे और जैसे मैंने बताया कि यह जो त्रफला है यह आपके वेट लॉस और चर्बी के लॉस में बहुत ही ज्याद लौस यृटल नहीं लेगा जो होता है ना कर चुंच ब वहाट जल्दी कर लेते हो फैट लॉस नहीं होना ज़ें परिगी की यह करें लेगा और ऑर तो और ब छूम धूम के घट प्याना के यह सबसे बड़ी बात है तो लिज रस अपर जाप लागा हुआ तो आप लिए कर झाल झाल